हेलो दोस्तों, मित्रों, ज्ञानदर्शन वन औषध यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों को एक औषधीय जानकारी देंगे। वह जानकारी है इमली के बीज। Benefits of tamarind seed in Hindi, उसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे, इमली के बीज के फायदे के बारे में। इसमें कोई शक नहीं है कि इमली के बीज में कई सारे औषधीय गुण हैं। इमली के बीज के फायदे बताने से पहले हम एक बात आप लोगों को स्पष्ट कर दें कि इमली के पूरा बीज इस्तेमाल उपयुक्त में नहीं है। इमली के बीज का छिलका उतार कर, जो ऊपर कठोर परत होती है उसको उतार कर और उसके अंदर के गूदे का प्रयोग किया जाता है। इसी वजह से छिलके उपयोग में नहीं लाए जाते हैं। मित्रों, इमली के बीज दस्त रोकने में सहायक हैं। इमली के बीज प्राप्त अर्क में जाइलोग्लूकोन नामक घटक पाया जाता है। इस अर्क का उपयोग डायरिया की समस्या को कम करने में मददगार है। मित्रों, इम्यूनिटी सुधारने के लिए इमली के बीज में प्रयोग लाए जाते हैं। इम्यूनिटी के लिए इमली के बीज का इस्तेमाल रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए किया जाता है। इमली के बीज में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। इमली के बीज में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। यह सूजन की समस्या को कम करने में मददगार है। मधुमेह को नियंत्रित करता है इमली का बीज। इमली के बीज में शक्तिशाली एंटी डायबिटिक डायोजेनिक गुण मौजूद होते हैं। एंटी डायबिटिक जेनिक गुण मौजूद होते हैं। ये गुण रक्त में सुधार लेवल को कम करने में सहायक हैं। यह रक्त की शर्करा की मात्रा को कम करके और शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। आँखों के लिए लाभकारी है इमली के बीज। इमली की में इमली के बीज में पॉलीसैकेराइड नामक घटक होता है जो आँखों के लिए लाभकारी होता है। घाव भरने में सहायक है। गठिया की समस्या में लाभकारी है। घाव भरने में सहायक इमली के बीज, गठिया की समस्या में लाभकारी इमली के बीज स्वास्थ्य हृदय के लिए फायदेमंद है। इमली के बीज अल्सर को ठीक करते हैं। इमली के बीज, इमली के बीज का चूर्ण बाजीकरण है जो मर्दाना कमजोरी स्वप्न दोष, नपुंसकता, शीघ्र पतन आदि जैसी तमाम रोगों में पौष्टिक तत्वों से भरपूर इसमें प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट और फाइबर जैसे तत्व मौजूद हैं जो शरीर की कमजोरी दूर करने में मददगार हैं। इमली के बीजों का चूर्ण। मित्रों, हम आपको बताने जा रहे हैं, इमली के बीज के ऊपर का छिलका उतार कर बीजों को सुखा लें। सुखाने के बाद इनका बारीक चूर्ण बना लें और जितने इमली के बीज लेने हैं उतनी ही मात्रा में मिश्री लेनी है। मित्रों, मिश्री और इमली के बीज सम बराबर मात्रा में लेकर के और इनका पाउडर बना लें। उस पाउडर को एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम नित्य प्रति गाय के दूध से लेने से
आपकी शारीरिक कमजोरी दूर हो जाएगी। यह आजमाया हुआ नुस्खा है। यह नुस्खा आप आजमा कर पंसारी की दुकान से इनके बीजों को लाकर बनाकर लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, आज हमने आपको इमली के बीज के खाने के फ़ायदे के बारे में जानकारी दी है, इसके औषधीय प्रयोग के बारे में जानकारी दी है। ज्ञान दर्शन वन औषधि यूट्यूब चैनल में हमें जो भी जानकारियाँ व औषधीय जानकारियाँ मिलती रहेंगी, हम आप तक अपने विचार साझा करने का प्रयास करते रहेंगे। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो एक लाइक अवश्य करें। आपके लाइक करने से हमारा मनोबल बढ़ जाता है और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का मन करने लगता है। तो मित्रों, एक लाइक अवश्य करें। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पुश करें, ताकि हमारे द्वारा दी जा रही औषधि जानकारी आप तक सुचारू रूप से पहुँचे। तो मित्रों, आज हमने आपको इमली के बीजों के खाने के बारे में जानकारी दी है। समय समय पर औषधीय जानकारी अपने ज्ञान दर्शन वन औषध से देता रहूँगा। आज मिलेंगे फिर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।